हलो व्लकम तो शेर मार्केट लाइब मैं हूँ सागर और आज अपने शोड़े में हम बात करेंगे अगले हपते की जो मंथली एक्सपायरी होने वाले है उसके लिए अपकी इस तरीके के ऑप्षेन डिटा बनते हो दिखाई दे रहे आज के दिन जो निफ्टी की एक्सपायर ट्रेड आपको मार्केट में देखने के मिला दिन के हाईएश पॉइंट के आसपास जाके हम मार्केट में आज करी बंद होते हो दिखाई दिये 10,000 के लेवल के उपर हम नजर रख रहे थे 10,000 के लेवल जैसे ही पार हुआ एक तेज शॉट कवरिंग का सिलसला दो बजे के 10,110 का निफ्टी में हाई बंता हो दिखाई दिया और दिन के टॉप पॉांट के आसपास जाके निफ्टी बंद हुआ क्लोजिंग जो आई 10,090 et90 के आसपास आपको देखने को मिलेगी दिन के हाईएश पॉंट के आसपास निफ्टी जाता हो दिखाई दिया और जो कल कि संकेत हैं बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव होते हुए दिखाई दे रहे लेकिन जब तक हम बंद हुए तो अमेरिकी बाजार भी जो थे वह पॉजिटिव कामकाज कर रहे थे तो अब यह देखने मानी चीज़ होगी कल किस तरीके से मार्केट रियक करता हुआ दिखाई दे सकता है गेनर और लुजर की अगर बात करें तो बजांच फिंसर्व का शेर आज आज आठ परशन से ज्यादा चलता हुए दिखाई दिया जी लिमिटेड में साड़े पांच परशन तक की तेजी थी और वेदानता में को मिली आज के दिन तक तुटता हुए दिखाई दिया आधा परशन तक दिखाई दिया और प्रशन का चाहिए दिखने को मिली लेकिन जिस तरीके से अब यहां पे गलोबल मार्केट रियक करते हैं उसके उपर नजेर रखने की जड़ूत है अभी के टाइम अगर हम बात कर ले तो SJX Nifty और Nifty Futures के जो लेवल चल रहे दस अजार बीस क्यास पर चलते हो दिखाई देंगे आपको हाला कि जो अमेरिकी मार्केट है वो थोड़ी नेगेटिव होते हो दिखाई दे रहे अभी लगबल आधा पर्षेंट तक की गिरावट आपको डाव फ्यूचर्स और S&P 500 और नेजडिक फ्यूचर्स में देखने को मिलेगी यूरोपियन मार्केट भी एक से दो पर्षेंट तक की बड़ी गिरावट के साथ अभी कामकाच करते हो दिखाई दे रहे लेकिन अगर आज रात को किसी तरीकी की बड़ी जो शौक है वो लगती हो दिखाई दी अगर अमेरिका में वो गिरावट का सिलसिला जारी रहा तो फिर से कल क्या फिर एक बार निफ्टी ट्रैप को तावा दिखाई देगा जिस तरीके सा जाकरी आदे घंते में तेज शौट कवरिंग देखने को मिली है उसके कार मार्केट में आज आपको अच्छी खासे लेवल उपर के देखने को मिले तो सबसे इंपोर्टेंट जो ल लेवल अप सपोर्ट के रूप में अगले अपते काम काज करता हुआ आपको दिखाई देगा 10,000 के उपर क्लोजिंग होई है 39,000,000 शेयरो का टोटल उपर इंटरस्ट आपको दिखाई देगा आठ लाग 62,000 शेयरो की राइटिंग यहां देखने को मिले तो अच्छा खासा एडिशन देखने को मिला है 10,000 के पुट पे 9,900 के पुट में हम देख ले तो सात लाग 17,000 शेयर लगबग जोड़े और टोटल जो उपर इंटरस्ट है 32,000 शेयरो का आपको दिखाई देगा 9,800 के पुट में भी बात करूँ तो 10,000,000,000 शेयरो का बड़ा एडिशन देखने को मिला है 27,000,000 शेयर आपके अच्छे खासे उपर इंटरस्ट में जुड़े हुए तो कहीं न कहीं 40-50,000,000 शेयर पुट राइटिंग होती हुए आपको दिखाई दे रहे जो की एक साफ संके दिखा रहे है कि जो पॉजिटिव मोमेंटम है वो खासकर पुट राइटर साब कॉंफिडेंस है वो कितनी तेजी से लौटता हुआ वापस दिखाई दे रहे 30,000,000 शेयर जोड़ते हुए आज के दिन दिखाई दिये 24,88,000 शेयरों का अभी बड़ा ओपर इंटर्स टेक बना हुआ है यहां पर आपके लिए लेकिन 10,000 के लेवल के रूपर कल फिर से मार्केट क्लोजिंग देता है तो इन लोगों को भी यहां से कटना होगा लेकिन अगर 10,000 के नीचे आता है मार्केट फिर से तो इनको थोड़ी रहत की सांस देखने को मिलेगी 10,100 के कॉल पे बात कर ले तो 3,16,000 शेयर आज के दिन जोड़ते हुए दिखे हैं और टोटल 17,12,925 शेयरों का टोटल ओपर इंटर्स बना हुआ है तो कोई खास बड़ा एड इडिशन यहां देखने के दो मिल रहा है 10,200 के कॉल पे भी ज्यादा बड़ा एडिशन ने सिफ एक लाग 6,92,000 शेयर जुड़े और टोटल 16,000 लाग शेयरों का उपर इंटरस्ट है तीन लाग 57,000 शेयरों के कॉल पे जुड़ते हुए दिखाईती है और 20,000 शेयरों का ब अगले अपने की रेंज बनते हुग दिखाई देरें और जो वाइड मूव एकस्पेक्टेड है जैसे कि पिछले दोनों एकस्पायरी में हमको देखने को मिला अप्रैर सीरीज और मई सीरीज में भी एक बड़ा मूव जो होता है वो लास्ट वीक की एकस्पायरी में आपक यहां बहुत है यहां पर खतरनाग होते हुग है भाकि सारी तो ठीक है कि कैसे ना कैसे करके मार्केट यहां पर काम करता हो दिखाई दे रहा है लेकिन इंट्राइडे में जो स्विंग हो रहे हैं वो बहुत ही जादा हो रहे हैं अगर आप कॉंट्राइट रेड ले रहे हैं तभी आपको प्रॉफिट होगा लेकिन अगर आप यहाँ पर कोई डियक्षिनल मूग लेने कोशिश करेंगे तो फस्ते वो दिखाई देंगे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आज बैंक निफ्टी ने सेकेंड हाप में अच्छा उट परफॉर्मर्स करता हुआ दिखाई दिया है बीस हजार नौशो चपन के लेवल पे जाके बैंक निफ्टी बंद होता हुआ दिखाई दिया है जिस तरीके से तेज़ करिंग का सिलसला हमको देखने को मिला मंतली सीरीज में अगर बात करें तो बीस हजार का जो लेवल है बैंक निफ्टी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अभी भी देखने को मिलेगा हाइस्ट ओपर इंटरस अगर बात कर तो उस स्ट्राइक प्रैस पे जोड़ा दिखा दिया है और 3,17,000 शुरों का अच्छा एडिशन आपको यहां पर दिखेगा तो बीस पांसों से बीस हजार एक निफ्टी के लिए बैंक निफ्टी के लिए स्ट्रॉंग बेस है जब तक इसके ऊपर हैं तब तक हमारे लिए एक सपोर्ट है लेकिन अकर इसके नीचे जाए दिये तो अगले अपते के लिए जो डेटा है वह यहां पर बैंक निफ्टी के तरफ से थोड़े पॉजिटिव नजर आ रहे हाला कि जिस तरीके से कॉल राइटिंग हमको देखने को मिल रही है वह ठीक ठाक ही नजर आ रही है 21,000 के कॉल पर अभी एक अच्छा आपनेटर यहां पर बना हुआ है यह ओपनेटर आज भी रिडियूस नहीं हुआ है अब देखने वाजी बात होगी कि क्या 21,000 के ऊपर जाता है कल मार्केट या वापस फिर 20-500 के तरफ एक बार जाने की कोशिश करता है अगर ऐसा होगा तो फिर 21,000 अभी भी एक स्टॉक रजिस्टन बनता हुआ दिखाई देगा लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा अगले हपते के लिए बैंक निफ्टी के लिए वह 21-500 से 22,000 का जोन देखने को मिलेगा आपको जो की हर बार यहां पर अटकता हुआ दिखाई दे रहे 21,500 के कॉल पे 3,14,000 को पर इंटेस्ट और 96,000 आज भी यहां पे जोड़ते हुए दिखाई दिए और 22,000 के कॉल में 4,800,000 का टोटल हो आई और एक लाग से ज्यादा आज के दिन यहां पे जोड़ते हुए दिखाई दिए अब समझने वाली बात यह है कि बैंक निफ्टी में जो वोलेटलिटी है वो निफ्टी के मुंक अगर 21,000 के लेवल पे आज हम बन दोते हुए दिखाई दिये तो यहां पे जिस तरीके से प्रीमियम चलती हुए आपको दिखाई दे रही है एक श्टैडल प्रीमियम की मैं आप से हमेशा बात करता हूँ आपने सुना होगा 610 रुपे की प्रीमियम चल रही है आपकी मतलब यह है कि आप 1100 पॉइंट नीचे और 1100 पॉइंट के ऊपर कहीं भी बंद हो आपको यह ट्रेड जो होगा वो प्रॉफिटेबल होता हुआ दिखाई देगा यहने कि 19,900 से लेकर के 21,2100 तक का जो लेवल है वो आपके लिए इसके बीच पूरा हपता मार्केट अगले हपते अगर एक्सपायर हो जाए कहीं पर भी तो आपका यह ट्रेड होगा वो प्रॉफिटेबल होगा लेकिन अगर किसी भी साइड यह लेवल तोड़ देता है तो फिर आपके लिए एक मुसिबत खड़ी होती दिखाई देगी और उसके बाद आपको स्टॉप लॉस के सा और 22,000 ऊपर के तरफ दी तोड़ेगा तो डेफिनेटल फिर जो पोजिशन है बहुत ज़्यादा प्रॉफिटबल हो सकती है और अच्छी खासी जो वैल्योशन है इसके अंदर आपको देखने को मिल सकती है लेकिन 22,000 की ऊपर निकलने पाद एक टेज शॉट कवरिंग दे तो अब देखने वाली बात ही होगी कि क्या कल मार्केट इस चीच को निकाल पाता है निकाल पाता कल का फ्राइडी का टेडिंग सेशन है तो डेफिनेटल मार्केट यहां पर दो दिन की जो गैप है छुट्टी है उसको फेक्टरिंग करने कोशिच करेगा लेकि कोई भी ज इस तरह कि सब्सक्राइब निकल के आ रिए तो यह सारी चीज़ें भी इंपोर्टेंट होते दिखाई देंगे तो यह सारी चीजों को देखके अभी मार्केट की वह लेट्रिटिक साथ पोजिशन बनाना आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट होगा और यहां पर प्रॉफ मार्केट में काम करने की कोशिश नर करें क्योंकि अगर डारेक्शनल कॉल लेंगे और आप एक ही साइट की पोजिशन बनाक बैठेंगे तो फिर आपको या तो बहुत बड़ा प्रॉफिट हो जाएगा या तो फिर बहुत ही बड़ा लॉस होता हुआ दिखाई देगा तो